हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10 के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज के इस सेशन में मैं लेके आई हूं आप लोगों के लिए democratic rights chapter for class 9th। हम इस चैप्टर को एक शॉट में करेंगे खत्म। हमने इससे पहले किया था वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशंस चैप्टर, जहां हमने जाना था कि इंस्टीट्यूशंस वर्क कैसे करते हैं। अब इस चैप्टर में हम बात करेंगे नॉर्मल इंडिविजुअल्स के राइट्स को लेके। ये चैप्टर बहुत ही आसान है और इस चैप्टर को आपको रटने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस चैप्टर में है तीन आसान सी कहानियां और उसके बाद हम लोगों को provided basic rights, basic fundamental rights, जिसके अगर आप नाम याद कर लेंगे तो आप उसकी एक्सप्लेनेशन खुद बना के भी लिख सकते हैं। तो इसीलिए चैप्टर माना जाता है स्कोरिंग। तो बिना टाइम वेस्ट किए आइए शुरू करते हैं democratic rights. तो जैसे कि नाम कह रहा है इस चैप्टर का democratic rights, that is ये राइट्स वहां प्रोवाइडेड होते हैं जहां डेमोक्रेसी होती है। डेमोक्रेसी मतलब लोकतंत्र, जहां लोगों का राज होता है, राजा का राज नहीं होता। तो वहां पे लोगों को प्रोवाइड किए गए कुछ बेसिक राइट्स, और उन राइट्स को भी पढ़ने से पहले हमें तीन कहानियां पढ़नी है जिसमें हम ये जानेंगे कि राइट्स हमारे लिए आवश्यक क्यों है। कहानियों को शुरू करने से पहले हम जान लेते हैं कि राइट्स होते क्या है। तो राइट्स एक रीजनेबल क्लेम्स है लोगों के, जिसको रिकॉग्नाइज किया गया है सोसाइटी के द्वारा और लॉ के द्वारा किया गया है सैंक्शन। यानी कि अगर आपके पास कोई पर्टिकुलर राइट है तो वो दुनिया को पता होगा, अकेले आपके कान में नहीं ये राइट सुनाया गया होगा, ये दुनिया को पता होगा कि ये राइट बना हुआ है, ये राइट लोगों को प्रोवाइडेड है। तो ये वो रीजनेबल क्लेम्स है जिसको अगर कोई भी वायलेट करेगा, नॉट जस्ट इंडिविजुअल बल्कि कोई गवर्नमेंट का सदस्य भी, तो उसको भरनी पड़ेगी भरपाई। ठीक है बेटा, चलिए राइट्स के बिना लाइफ कैसी होगी इसको हमने समझना है तीन कहानियों से, तीन जगहों की कहानियों से। मैं आपको रिलेट करवाऊंगी और बहुत ही आसान एक कहानी की तरह आपको सुनना है बस। आप कहानी की तरह सुनेंगे आपको वो याद हो जाएगी और आप इसको एग्जाम में खुद बना सकते हैं। तो हम तीन एग्जाम्पल्स लेंगे जो आपको हेल्प करेगा ये जानने में कि राइट हमारे लिए आवश्यक क्यों है। तो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं ग्वांतानामो बे की जेल के बारे में। मुझे नहीं पता आप लोगों में से किस किस ने न्यूयॉर्क मूवी देखी हुई है। आपने न्यूयॉर्क मूवी देखी है? किस किस ने देखी हुई है New York movie? John Abraham, Katrina Kaif and Neil Nitin Mukesh की मूवी है। I don't know, आप तो आज की जनरेशन के बच्चे हो, मतलब पुरानी भी नहीं है, कैटरीना कैफ इतनी पुरानी नहीं है, उसकी उनकी मूवी है ये।
तो अगर आपने वो देखी है ना तो आप बहुत रिलेट कर पाओगे इस वाली कंडीशन से, क्योंकि वहाँ पे उस मूवी में इसी जेल के बारे में दिखाया गया है। ऐसे ही ऑरेंज ऑरेंज कपड़े पहने होते हैं लोगों ने। तो क्या था इस जगह पे, इस प्रिजन में, इस जेल में क्या था? प्रिजन का मतलब होता है जेल, कैद। अबाउट 600 पीपल पूरे यूएस से उठाए गए। किस वजह से? किसी बिना पे नहीं, किसी सबूत पे नहीं, बस उनको उठाया गया और उनको ला के पटक दिया गया ग्वांतानामो बे की प्रिजन में, जेल में। Argument of US government was that they were, क्या कह रहे थे वो, क्या रीजन दे रहे थे? वो कह रहे थे कि जो 11 सितंबर को न्यूयॉर्क पे हमला हुआ था वो इन लोगों ने किया है, यूएस के लोगों ने किया है, ये वो लोग हैं जिन्होंने मतलब कोई प्रूफ नहीं है, कोई सीसीटीवी कैमरा फुटेज नहीं है, कोई उन पे क्लेम नहीं है, किसी ने उन पे इल्जाम नहीं लगाया है, बस कहा जा रहा है कि यही है वो लोग, अपने शक के बिना पे ये उठा के ले आए। Arrest was without any information या notice. Their families also didn't knew about that. उनकी फैमिली, मतलब ऐसा हो रहा है कि एक बच्चा पढ़ रहा है, फिर सो रहा है अपने पापा के साथ, और सुबह उठता है तो पापा है ही नहीं, वो उठा के ले गए हैं। ऐसा हुआ है फैमिलीज में, मेरा बाप कहाँ गया, मेरे पापा कहाँ गए, वो ढूंढ रहा है। तो लोगों की फैमिलीज को भी नहीं पता चला और लोग उठ गए, चले गए जेल में। No one was allowed to meet the prisoners, कोई उनसे मिल नहीं सकता था। आपको पता है ना, वैसे कुछ लॉज है, जैसे 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा जो भी आप कैदी पकड़ के लाए हो, आपको अरेस्ट वारंट दिखाना पड़ेगा, आपको उनको फैमिली मेंबर से मिलने दिया जाएगा, आपको लॉयर अपॉइंट करने दिया जाएगा। ये कुछ लॉज है हमारे लीगल फॉर्म में, लेकिन यहाँ पे उन्हें कुछ भी अलाउ नहीं किया गया। Amnesty International worked over this and highlighted the issue. एक जगह है, एक इंस्टीट्यूशन है जिन्होंने इसको हाईलाइट भी किया, एमनेस्टी इंटरनेशनल, कि ये क्या हो रहा है। लेकिन यूएस सेक्रेटरी जनरल ने कहा, मतलब यूएस के लोगों को ही पकड़ के लाए थे, वहाँ पे कहा भी गया कि इसको बंद कर दो, लेकिन US government refuse to accept this please, लेकिन ये चीज मानी ही नहीं गई। तो यहाँ पे वायलेट हो रहे हैं लोगों के राइट्स, क्योंकि उनको, उनके पास अलाउंस है, राइट है कि वो अपना लॉयर चूज कर सकते हैं, वो अपने फैमिली मेंबर से मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे उनको ये अलाउ नहीं किया जा रहा है। सॉरी, मेरा गला थोड़ा खराब है, कॉपरेट करना भाई आज। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी दूसरी कहानी की तरफ। तो पहली कहानी क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर सॉर्टेड। अब है दूसरी कहानी, citizens right in Saudi Arabia. यहाँ पे क्या है, सिटीजन्स राइट का मतलब लोगों के राइट्स। सऊदी अरेबिया में क्या हो रहा था, Case of Saudi Arabia and position of the citizens with regard to their government. क्या चल रहा था वहाँ, सरकार क्या नहीं दे रही थी लोगों को, कौन से राइट्स की बात की जा रही है, कौन से राइट से वायलेट कराया जा रहा है उनको। तो rule of the hereditary king, people have no rule in electing और चेंजिंग देयर रूलर। तो लोगों के पास अधिकार नहीं था अपना नेता चुनने का। किंग सिलेक्ट्स द लेजिस्लेचर, जो राजा थे वही लेजिस्लेचर चूज करेंगे, वही एग्जीक्यूटिव एंड वही judiciary. Citizens can not form political parties and media को भी अलाउंस नहीं थी कुछ भी छापने की। No freedom of religion, condition जो विमेन की थी वो तो बहुत ही खराब थी, बहुत रिस्ट्रिक्शंस लगाए हुए थे। The testimony of one man is considered equal to that of two women. आदमी आजाद थे और औरतें बंधी हुई थी बुरखे के अंदर। तो वहां पे भी आपको पता है, अ, विमेन को राइट्स 2011 में मिले, वोटिंग राइट्स सऊदी अरेबिया में। बहुत बुरा हाल था वहां पे, औरतों को तो कुछ समझते ही नहीं है, पूरे काले बुरके के अंदर से आंखें आंखें दिखती हैं, आप कैसे ही जानोगे पहचानोगे, उनको अलाउंस ही नहीं है। तो ये था केस आपका सऊदी अरेबिया का। तो यहाँ पे भी ये दिखाया जा रहा है कि नॉर्मल लोगों को राइट्स नहीं प्रोवाइडेड है, नॉर्मल लोगों को राइट्स मिल ही नहीं रहे हैं, विमेन को तो और बुरा हाल कर रखा है। तो अब है हमारी तीसरी कहानी, वो है एथनिक मैसेकर इन कोसोवो। तो कोसोवो में दो रिलीजन, दो, अ, लोग रहते थे, दो टाइप ऑफ लोग रहते थे, अल्बेनियंस एंड सर्ब्स। तो ये उनकी कहानी है। कोसोवो एक युगोस्लाविया का प्रोविंस है, एक स्टेट है। पॉपुलेशन जो है यहाँ की वो मेजॉरिटी है Albanians, but in country condition समझना, the population और in composition of the province was majority Albanians, लेकिन पूरी कंट्री में युगोस्लाविया में सर्ब्स की मेजॉरिटी है। तो कहने का मतलब ये है कि कोसोवो में तो अल्बेनियंस है ज्यादा, लेकिन युगोस्लाविया में सर्ब ज्यादा हैं। तो सब लोग अल्बेनियन लोगों को कर रहे थे वायलेट कि आप लोग हो कम इन नंबर, तो या तो आप हमारे अकॉर्डिंग चलो या आप हमारे देश से निकल जाओ, ठीक है। तो ऐसा कब शुरू हुआ? जब वहां के लीडर बने मिलोसेविक, जो कि एक सर्ब थे। इन्होंने अल्बेनियंस के प्रति हेट्रेड दिखाना शुरू कर दिया और अल्बेनियंस शुड कहा कि अल्बेनियंस या तो देश से चले जाएं या हमारी डोमिनियंस को एक्सेप्ट कर ले। इसमें एक केस भी आपकी NCERT में लिखा हुआ है कि एक अंकल और एक आंटी अंदर आराम से घर में बैठे हुए हैं, बाहर झगड़े चल रहे हैं, लड़ाइयाँ चल रही हैं, सर्ब्स लोग वही अपनी डोमिनेंसी दिखा रहे हैं, देवर अल्बेनियंस। वहाँ पे वो आंटी जी चाय बनाने अंदर गई हैं और बाहर आके देखती हैं कि सर्ब्स अंदर घुस आए हैं और अंकल को तीन गोलियां, तीन शॉट मार दिए और वो वहीं पे मर गए। औरत के गहने निकाले और उसको ध-, घर से धक्के मार दिया और उन्हीं के सामने घर को जला दिया। तो ये केस आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, NCERT में लिखा हुआ है। ये, ये दिखाता है कि कैसे वहां पे राइट टू इक्वालिटी थी ही नहीं। जो डोमिनियंट है वो जो रिसेसिव है उसको दबाव में रखा हुआ है। तो ये है तीन कहानियां। सबसे पहले ग्वांतानामो बे, जहां लोगों के पास जुडिशरी लीगली कोई राइट्स नहीं प्रोवाइड किए गए। दूसरा है आपका सऊदी अरेबिया, जहां सिटीजन्स को कोई राइट प्रोवाइड नहीं किए गए। और तीसरा है आपका इनइक्वालिटी का इक्वालिटी का राइट जो वायलेट हो रहा है। तो देखा आपने कि तीन जगहों पे अगर यहाँ पे राइट्स ही नहीं थे तो कैसे यहाँ की कंडीशन हो चुकी थी। तो why do we need rights in democracy? हमें राइट्स क्यों चाहिए? ताकि हम एक्सप्रेस कर सकें अपना ओपिनियन, हम पॉलिटिकल पार्टीज बना सकें, हम कुछ लोगों को राय दे सकें। राइट्स प्रोटेक्ट माइनॉरिटीज ताकि मेजॉरिटी उन पे दबाव ना डाले। राइट इंश्योर करता है कि हम कोई भी लॉज और पॉलिसीज को कैसे अपनाएंगे वो हमारी मर्जी है। सिटीजन्स के राइट्स को प्रोवाइड करता है ताकि गवर्नमेंटल प्रेशर ज़्यादा ना हो। तो इसीलिए हमें राइट्स चाहिए। और ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ भी सकता है कि why do we need rights in a democracy. तो लोगों की सेल्फ डिग्निटी मेंटेन करने के लिए, कियोस ना लाने के लिए, कन्फ्लिक्ट्स अराइज ना हो, हम अपने हक के लिए बात कर सकें, ये सारे आंसर्स इसमें आएंगे। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स जो प्रोवाइड किए गए हैं मेजर, वो है right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational rights, right to constitutional remedies. तो these are the six fundamental rights that are provided to you as a citizen of India. And what is the meaning of fundamental rights? Fundamental rights are those rights जो आप जब पैदा होते हो ना, मतलब पैदा हुए हो आप अभी एक सेकंड के हुए हो, वो आपके लग गए right. These are fundamental rights जो आपके बर्थ से ही आप पे लागू हो जाते हैं। तो अब हम एक एक करके इन राइट्स को पढ़ेंगे। देखिए बेटा, ये राइट बहुत ही आसान है, ये राइट्स बहुत ही आसान है। जस्ट आपको, आप इसको अपनी लैंग्वेज में ऑब्वियसली बना के लिख सकते हो। I will not से कि आप रट्टा मारो, लेकिन हाँ, अगर कोई बच्चा अपने आप बना नहीं पाता, इंग्लिश में प्रॉब्लम है, वहाँ you know English बनानी पड़ती है, उसमें प्रॉब्लम है, या आप एसएसटी की टर्म्स भूल जाते हो, तो इसको फिर आप लर्न करें, क्योंकि ये राइट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो आपको पूरे छः के छः नाम लिखने आ जाएंगे, या आपको कहेंगे कोई भी तीन एक्सप्लेन कर दो, या आपको कोई एक पे ही नोट लिखना आ जाएगा। और एक पे नोट लिखना आता है तो राइट टू फ्रीडम पे बहुत आ जाता है, क्योंकि इसके अंदर और भी बहुत सारे राइट्स आ जाते हैं, स्पीच का, एक्सप्रेशन का, रिलीजन का, सारे इसके अंदर आ जाते हैं, तो ये थोड़ा बड़ा भी बन जाता है, तो ऐसे भी आ सकता है। तो आपको सारे राइट्स तो करने ही है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तीन कहानियां तो आपको याद हो ही गई होंगी, बहुत आसान सी कहानियां हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं राइट टू इक्वालिटी की। तो गवर्नमेंट डिनाई नहीं कर सकती, हर एक सिटीजन को उन्हें इक्वल मानना होगा, regardless of their colour, their gender, their caste, their surname, their work, what they are doing, किसी भी बेस, देयर लैंग्वेज, किसी भी बेस पे they can not do inequality.
People cannot be discriminated on the basis of religion, sex, caste, place of birth, etc. Every citizen of India has a right to access all the public places. वो कहीं भी जाए, सिनेमा हॉल जाए, पार्क में जाए, रेस्टोरेंट में जाए, टेम्पल्स में जाए, होटल्स में जाए, ये उनके पास अलाउंस है, वो शक्ल देख के नहीं। लेकिन बेटा देखो ये चीज़ ना किताबों में लिखी हुई है, आप फटे पुराने कपड़ों में, लाइक हमारे दिल्ली में क्राउन प्लाजा इज द, uh, बहुत नियरेस्ट, uh, होटल है, I think it's 5 star और 3 स्टार क्राउन प्लाजा, आई थिंक आपने सुना होगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर आप फटे पुराने कपड़ों में चले जाओ वो आपको बाहर निकाल देंगे। आपने वो मूवी देखी है, कौन सी मूवी है यार, गोविंदा की मूवी है एक, आ, क्या नाम है, हीरो नंबर 1 है शायद। हीरो नंबर 1 में ना गोविंदा की मूवी है, वो करिश्मा कपूर के साथ वो मूवी है। तो उसमें ना वो उसके प्यार के चक्कर में वो नौकर बन जाता है, और वो नौकर बनता है और उसके पापा उसके वॉचमैन बनते हैं। तो वो ना इतने बड़े रईस आदमी होते हैं और वो किसी होटल जाते हैं और वो उनको घुसने से मना कर देते हैं। वो कहते हैं तुम पता है ये सेठ जी हैं, वो कहते हैं सेठ जी होते हैं कोई भी हो, निकलो यहाँ से, क्योंकि उसने पहने होते हैं नौकर के कपड़े और उसने पहने होते हैं एक वॉचमैन के कपड़े। तो कपड़ों से बेसिकली वहाँ पे उनको अंदर ही नहीं घुसने दिया जाता। तो राइट टू इक्वालिटी कहता तो है कि हर जगह जाओ, लेकिन ये भी वायलेट होता है बहुत सारी जगहों में। और देखो बेटा, मेरे को तो लगता है ऐसा कि अगर क्राउन प्लाजा में या किसी भी बड़े होटल में ऐसे लोग बैठेंगे तो बड़े लोग आने से इनकार करेंगे, क्योंकि उनको फर्क ही नहीं पड़ेगा कि यार ये लोग भी आ रहे हैं तो हम लोग आए तो इससे होता है क्लास डिफरेंस आ जाता है लोगों में जब वो अमीर हो जाते हैं, कई लोगों में आ जाता है, तो ये चीज़ रहती है। लेकिन फिर भी हमारी जो बुक्स हैं, हमारी जो किताबें हैं, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वो कहता है कि हमें राइट टू इक्वालिटी देनी है। Equal opportunities of employment are guaranteed to every citizen. Equality does not mean giving equal treatment to everyone despite what they need. It means equal opportunity to everyone, right? ये नहीं आप सब कुछ दे रहे हो, उनको चाहिए भी नहीं आप दे रहे हो। इट मीन्स आपके पास अपॉर्चुनिटी है, it's your choice to do that और नॉट. तो this is what right to equality says. Right to freedom. अब राइट टू फ्रीडम तो मतलब पता ही है, फ्रीडम है, लेकिन इस फ्रीडम का मतलब क्या है? राइट टू फ्रीडम का मतलब होता है आपको फ्रीडम प्रोवाइड करना, आजादी प्रोवाइड करना। लेकिन ये आजादी वो आजादी नहीं है कि आप रोड पे चल रहे हो और आपको एक लड़का या लड़की दिखी, आपको उसकी शक्ल पसंद नहीं आई, मुक्का मार दिया। वो कहे भाई ये क्या हो गया, तुमको भाई राइट टू फ्रीडम है मेरे पास, मैं कुछ भी करूँ, मैं तुझे मुक्का मारूं, मैं तुझे लात मारूं, तुझे घूसा मारूं, मैं तुझे चक्कू मार दूं। नहीं, इन सारे राइट्स में एक चीज है, वो ये कि आप किसी के सेंटिमेंट्स को, किसी की फीलिंग्स को आप हर्ट नहीं करेंगे। और यहाँ तो आप उसकी बॉडी को ही हर्ट कर दोगे। तो राइट टू फ्रीडम का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी करो, कुछ भी करो लेकिन लिमिट्स में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिमिट्स में करो।
तो Constitution of India provides all citizens the following rights. Right to freedom में ये सारे राइट्स आते हैं। आप कुछ भी बोल सको, कुछ भी एक्सप्रेस कर सको। अब अगेन बोल सको का मतलब क्या है कि आप चल रहे हो, गालियां दे रहे हो, गलत, सेंटिमेंट्स हर्ट हो रहे हैं। कुछ भी एक्सप्रेस कर सको। बड़ा ही तैयार होके एक मैडम आई है, अ, एक शादी में, और आप उनके सामने उम, उम, ऐसे मुंह बना रहे हो, ऐसे कैसी लग रही है, मतलब ऐसे कर रहे हो, तो एक्सप्रेस आप कर रहे हो, उनकी फीलिंग हर्ट हो जाएंगी। वो दोस्तों यारों में चलता है यार, दोस्तों यारों में गालियां भी चलती हैं, दोस्तों यारों में एक्सप्रेशंस भी चलते हैं। कहने का मतलब यह, you can not hurt anyone, hurt नहीं करना है किसी को। Now freedom to form associations, मतलब ग्रुप बनाना, यूनियंस बनाना अलाउड है। अगेन आप ये नहीं है गैंग बना रहे हो और आप चोरियां कर रहे हो, लिमिट्स हैं। Freedom of movement throughout the country, कहीं भी घूमो, कहीं भी घूमो, बस अपने पैसों पे घूमो। Freedom to reside in any part of the country, कहीं भी रहो, कोई भी प्रोफेशन अपनाओ, मेरी मर्जी, मैं घर जा, घर घर जाके बर्तन मांजू, मेरी मर्जी, मैं किसी मतलब किसी भी सीईओ के साथ बैठूं, मतलब वो थोड़ा सा लेवल बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन बैठ सकते हैं अगर मेहनत करते रहे तो। कहने का मतलब ये है कि हमारी मर्जी, हम कोई भी प्रोफेशन अपनाएं। मेरा मन था टीचिंग का, मैं टीचिंग में आ गई। मेरा मन होता मॉडलिंग का, मैं मॉडलिंग में चली जाती। मेरा मन होता एयर होस्टेस बनने का, मैं एयर होस्टेस बन जाती। नहीं, वो ना बन पाती, मेरी हाइट छोटी है, मैं वो ना बन पाती। अभी भी हील पहन के पढ़ा रही हूँ मैं, मैं बोर्ड के नीचे ऐसे से आती हूँ, <laughs> मतलब इतनी भी नहीं है, पर हाँ छोटी हाइट है मेरी, देखा ही होगा आप लोगों ने। तो freedom to reside in any part of the country, freedom to practice any profession और to carry on any occupation, trade or business. You cannot exercise your freedom in such a manner that violates others' right to freedom. वही लिमिट्स आ गई कि आप किसी के राइट्स को वायलेट ना करो, ऐसे राइट्स को आपको फॉलो करना। ये दो बार आ गया, गलती से दो बार स्लाइड लग गई, sorry. Now right against exploitation. Exploitation का मतलब होता है आपको एक्सप्लॉइट करना। मुझे इसकी हिंदी नहीं आती यार, किसी को आती है तो कमेंट्स में लिख दो what is the meaning of exploit करना। एक्सप्लॉइट नहीं आती हिंदी मुझे, अभी पता चल जाएगा। एक्सप्लॉइट का मतलब लोगों को ओवर यूज करना बेतुके में, like, like human trafficking. You know what is human trafficking? Human trafficking is लोगों को उनकी मर्जी के बिना अगवा करके बेचना। ह्यूमन ट्रैफिकिंग इज लोगों को बेचना। कहा जाता है बहुत सारी रेड लाइट्स पे जो लोग मिलते हैं, बच्चे मिलते हैं, वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का शिकार होते हैं। That is उनको खरीदा जाता है और उनसे भीख मंगवाई जाती है। तो राइट टू एक्सप्लॉयटेशन में प्रोहिबिट करना है, इग्नोर करना है ह्यूमन ट्रैफिकिंग। यहाँ ट्रैफिक का मतलब ट्रैफिक वो वाला ट्रैफिक नहीं है, पौ पौ हॉर्न वाला ट्रैफिक नहीं है। यहाँ ट्रैफिक का मतलब लोगों को खरीदने बेचने से है। Traffic here means selling and buying of human beings. जी हाँ, कई बच्चों की तो ऐसे आंखें फट गई होंगी, हैं ह्यूमन बींग्स को भी बेचते खरीदते हैं? जी हाँ, ह्यूमन बींग्स को भी बेचते खरीदते हैं।
यूजुअली विमेन को खरीदा जाता है इमोरल पर्पसेस के लिए, रेप केसेस जो होते हैं, रेप केसेस आर डिफरेंट, लेकिन ह्यूमन ट्रैफिकिंग में विमेन्स को बेचा जाता है for various reasons. Prohibition on forced labour और बेगर, इसका मतलब क्या होता है? बेगर बोलो, कई लोग बेगार बोलते हैं, जो बोलो। Begar is a practice where the worker is forced to render services to the master free of charge. उन्हें पैसे नहीं मिलते, उन्हें बस जबरदस्ती काम कराया जाता है। The constitution bans child labour. Child labour का मतलब है चौदह साल से कम अगर कोई भी बच्चा काम कर रहा है तो वो चाइल्ड लेबर कहलाता है और वो हमारी सरकार अलाउ नहीं करती। होता है, करते हैं बच्चे, लेकिन ये अलाउड नहीं है, पकड़े जाओगे। Now freedom of religion, India एक सेक्युलर स्टेट है जहां कोई भी रिलीजन ऑफिशियल नहीं है। तो हमारे देश में भी और हर मतलब हमारे देश में ये राइट है कि आप कोई भी रिलीजन अपनाओ। मैं पंजाबी पैदा हुई थी, मीन्स क्या मैं मुसलमान नहीं बन सकती? बन सकती हूँ। मैं क्रिश्चियन नहीं बन सकती? बन सकती हूँ। मेरा अगर इंटरेस्ट वहाँ चला गया तो मैं बन जाऊंगी। द थिंग इज कि हम लोग किसी भी रिलीजन को वायलेट नहीं करें, हम लोग किसी भी रिलीजन के खिलाफ ना बोलें, हम लोग किसी भी रिलीजन को डिसरिस्पेक्ट ना करें, दैट्स इट। एंड आप किसी भी रिलीजन को अपना सकते हो, चाहे आप किसी भी रिलीजन में पैदा हुए हो। Wow, religion religion religion, actually religion का टॉपिक इज वेरी सेंसिटिव, बड़ा सोच समझ के बोलना पड़ता है। बड़े सारे सपोर्टर्स आ जाते हैं, हम पढ़ा रहे होते हैं और बच्चों को लग जाता है भैया हम कुछ बोल रहे हैं। तो हम हर रिलीजन की रिस्पेक्ट कर सकते हैं, करनी चाहिए। तो this is what is said here कि चैरिटेबल पर्पस हो गया या कोई भी एक्यूरेट मूवेबल, अ, या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो गई, किसी भी पर्सन को कंपेल करना इज रॉन्ग कि तू हमारे, अ, अ, उसमें रिलीजन में आ, ये गलत है, ये गलत है। अगर उसका मन है तो आ जाएगा, उसको अगर जीसस क्राइस्ट पसंद आ गए वो आ जाएंगे, उनको अगर अल्लाह सम-, समझ में आ गए तो वहाँ आ जाएंगे, मुस्लिम बन जाएंगे। अगर किसी मुसलमान को हमारे भगवान पसंद आ गए तो वो हिंदू बन जाएंगे। तो द थिंग इज कि हमें अलाउड है कि हम किसी भी रिलीजन को अपनाएं। Cultural and educational rights. What is cultural and educational rights? The Constitution provides following cultural and educational rights of the minorities. कोई भी सेक्शन होगा अगर सिटीजन्स का, चाहे वो किसी भी लैंग्वेज का हो, चाहे वो किसी भी कल्चर का हो, उसको आप वायलेट नहीं कर सकते। Admission to any educational institution, ये नहीं है कि मैं ऐसे बैठी हुई हूँ, हमारा इंस्टीट्यूट है ऑफलाइन में भी, तो मैं ऐसे रिसेप्शन में बैठी हुई हूँ और मैं कहूँ आप मुस्लिम हो आपको नहीं मिलेगा एडमिशन, आप क्रिश्चियन हो आपको नहीं मिलेगा एडमिशन, ऐसा नहीं होता। कोई भी किसी भी कल्चर का हमारे यहाँ पे आता है, किसी भी लैंग्वेज का आता है, किसी भी स्टेट से आता है, वी वेलकम देम, और यही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है।
हर एक माइनॉरिटी के पास राइट्स है, एजुकेशनल भी और कल्चरल भी। कोई भी इंस्टीट्यूशन किसी भी बच्चे को मना नहीं कर सकता on the basis of its religion, culture, caste, language etcetera. Right to constitutional remedies, बेटा this, uh, right is the heart and soul of our constitution. ठीक है, तो fundamental right that makes other rights effective. इस राइट में कहा जाता है कि अगर आपका पीछे पाँच में से कोई भी राइट वायलेट होता है तो आपको मिलेगी उसकी भरपाई। आप केस दर्ज कर सकते हो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में, या आपको मिलेगा कंपनसेशन। कंपनसेशन का मतलब होता है भरपाई मिलना, कि आपके साथ गलत हुआ है तो आपको उसका भरपाई मिलेगी ना, तो वो चीज यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है आपके लास्ट राइट में, right to constitutional remedies. So the fundamental rights are guaranteed against any action of the legislature, executive and other authorities of the government. So these are the rights that you have to learn, that you have to memorize. These are छोटी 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 सिक्स राइट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। Now, what is secularism? Secularism is basically a practice जहाँ पे कोई भी रिलीजन को ऊपर ना रखा जाए, हर रिलीजन को बराबर समझा जाए। That is the only thing. India is a secular state. Secularism is based on the idea that the state is concerned only with the relations among human beings, ना कि उनके कि भगवान से रिश्ते से। नहीं, citizens have complete freedom to follow any religion. Constitution provide करता है comprehensive right to profess, to practice, to propagate the religion he or she believes in. और ये लिखा हुआ है आर्टिकल 25 to 28 में. That is, you can practice any religion. Now, what is a secular state? India is a secular state, that is हमारे यहाँ पे कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, हम किसी भी रिलीजन को फॉलो कर सकते हैं। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। ये असर्शन रीजन में आ सकता है, असर्शन रीजन में आ सकता है कि India is a secular state, assertion reason कुछ भी वो मैच हो चाहे ना हो। Now NHRC, National Human Rights Commission, Uh, an independent commission called National Human Rights Commission has been set up by the law in 1993. It helps the victims secure their human rights, especially fundamental rights. So this is an institution जो एश्योर करती है कि लोगों के राइट्स वायलेट ना हो। What if someone violates our rights? अगर हमारे राइट्स पे किसी ने वायलेशन की, अगर हमारे राइट्स पे किसी ने क्वेश्चन मार्क लगाया या उंगली उठाई तो गलत उंगली है, उंगली उठाई तो It is possible that sometimes our rights may be violated by fellow citizens. जी हाँ, हमारे दोस्त, हमारे घर वाले या हमारे आसपास के नेबर्स हमारे राइट्स को वायलेट कर देते हैं। लेकिन हमारे पास पहली बात तो राइट टू वो रेमेडीज वाला है। It is a fundamental right, we can directly approach the Supreme Court और the High Court of a state. Supreme Court and the High Court have the power to issue directions कि भैया ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया, और अगर वो चीज़ ज़्यादा बड़ी होगी तो आपको कंपनसेशन भी प्रोवाइड कराए जाएंगे बाय द सुप्रीम और the High Court. New rights given to the in the constitution of South Africa. देखिए साउथ अफ्रीका में अब न्यू राइट्स आ गए थे, राइट टू प्रिवेसी, इन्वायरमेंट को क्लीन करना, एडिक्वेट हाउसिंग मिलना, वहाँ पे लोगों को घर नहीं मिलते, right to have access to health care services, sufficient food and water. तो these are some of the new rights that are given to the constitution in South Africa. तो दिस वाज योर चैप्टर, नन्ना सा, छोटा सा, प्यारा सा, बहुत इजी सा chapter, yet scoring chapter it is. तो आपको ये पूरा लर्न हो गया होगा। अब जल्दी से आपका होमवर्क क्वेश्चंस आ गए हैं, सिर्फ चार चार एमसीक्यू क्वेश्चन है जो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताने हैं, जिसका भी कमेंट में आंसर सबसे पहले और सबसे सही आएगा उसको मैं पिन कर दूंगी, उसको मैं हार्ट दे दूंगी अपना कमेंट्स पे। बस चलिए पहला क्वेश्चन मैं डिक्टेट कर देती हूँ। How many fundamental rights do we have? कितने हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं? 6, 7, 8, 9। Answer in the comment section फटाफट से। Next, which of the fundamental right is called the heart and soul of the constitution? कौन सा है? Right to equality, right to freedom of religion, right to constitutional remedies या कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। इन मैंने बताया था, लिख के बताया था मैंने, कोई पीछे नहीं जाएगा, चीटिंग नहीं करनी है, लिख के बताया था मैंने। चलिए, civil rights are given to the individual by, कौन देता है सिविल राइट्स? क्या नेचर देती है, क्या भगवान देते हैं, क्या स्टेट देता है, या क्या लोग देते हैं? तो आंसर आपको लिखना है। और लास्ट है cultural and educational rights are safeguard mainly for, किस चीज के लिए आए हैं ये राइट? विमेन, चिल्ड्रन, माइनॉरिटीज या फिर मेन। तो ये आपको चार क्वेश्चन के आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताने हैं। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर होता है खत्म। ऐसे ही मिलेंगे हम अगली, इसकी पीपीटी आपको हमारे science and fun ऐप पे मिल जाएगी और हमारे Telegram के चैनल पे मिल जाएगी, नाइन्थ एंड टेंथ का science and fun का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे तक अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और अगर आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं रीमा घई इस चैनल पे आपको sst पढ़ाती हूँ। और बस, बस इतनी सी बात है कि आपको ये करना है। और अगली वीडियो में मिलेंगे एक और धमाकेदार चैप्टर के साथ और आपका वो चैप्टर बिल्कुल पक्का करवा देंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।